नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक हेल्थ वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं malaria test के बारे में। malaria की ब्लड टेस्ट कौन-कौन सी होती है और वो सारे ब्लड टेस्ट क्यों किया जाता है और क्यों वो ब्लड टेस्ट ज़रूरी है, इसके बारे में। अगर आप सस्पेक्ट कर रहे हो कि आपको malaria हुआ है या फिर डॉक्टर और नर्स सस्पेक्ट कर रहे हैं कि आपको malaria हुआ है, तो कौन-कौन सी ब्लड टेस्ट करना चाहिए, सारे टेस्ट के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। बात करेंगे उस टेस्ट की नॉर्मल वैल्यू क्या है, उसका एबनॉर्मल वैल्यू मतलब जो मात्रा होना चाहिए उससे बढ़ता है या घटता घटते हुए जो मात्रा है उससे क्या हो सकता है, सारे के सारे आज जानकारी हम इस वीडियो से देंगे। तो फर्स्ट जो टेस्ट है वो malaria पैरासाइट स्मीयर, सबसे इंपॉर्टेंट टेस्ट है जो कंफर्मेटरी टेस्ट होता है। जिस जैसे कि आ, हमारे ब्लड में ही पैरासाइट जो malaria को कॉज करता है, malaria होने के लिए जो पैरासाइट रिस्पॉन्सिबल है Plasmodium vivax. So Plasmodium vivax ये पर्टिकुलर पैरासाइट जो कि malaria ब्लड स्मीयर में मौजूद होता है उसको टेस्ट करना पड़ता है, ठीक है। तो malaria पैरासाइट अगर ब्लड में हो तो इसका मतलब है आपको malaria अभी चल रहा है, राइट। तो microscopic examination of blood sample, आपकी ब्लड सैंपल को लिया जाएगा और माइक्रोस्कोप पे उसको हम एग्जामिन करेंगे और देखेंगे कि malaria कॉज करने वाले पैरासाइट उसमें मौजूद है या नहीं। अगर मौजूद है तो आपको malaria है कंफर्म। ये क्यों परफॉर्म किया जाता है इसके बारे में बात करो, क्योंकि देखो malaria को डायग्नोस करने के लिए हमें ये फेज़ पता है कि हमें पता है कि malaria का जो पैरासाइट है वो ब्लड में ही होता है और ब्लड के थ्रू वो स्प्रेड करता है एक जगह से दूसरे जगह, और ब्लड के थ्रू वो एक इंसान से दूसरे इंसान में भी स्प्रेड होगा और स्प्रेड होने के कारण बीच में बनेगा एक वेक्टर जो है मॉस्क्यूटो, जो मच्छर होते हैं, राइट। तो इसीलिए हमें ये पैरासाइट जब भी नज़र आता है हमें कंफर्मेशन मिलता है कि malaria हो रहा है। नॉर्मल रेंज बोल के कुछ नहीं, यहाँ पर जो नॉर्मल रिपोर्ट होना चाहिए वो नेगेटिव आना चाहिए। नेगेटिव आने से आप जानोगे कि आप में malaria पैरासाइट नहीं है ब्लड में, मतलब आपको malaria नहीं हुआ है। अगर पैरासाइट मिलता है तो वो एबनॉर्मल वैल्यू मतलब आपको malaria है, means presence of malaria parasite in your blood. इसका मतलब है कंफर्मेशन है कि आपको अभी करेंटली malaria चल रहा है। उसके बाद आते हैं दूसरे टेस्ट, रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट और आरडीटी। हमेशा हमें उतना टाइम नहीं मिलता है कि पेशेंट के ब्लड लो और उसको माइक्रोस्कोप के अंदर देखो, क्योंकि माइक्रोस्कोप एक एक्सपेंसिव इंस्ट्रूमेंट है और ये हर जगह मौजूद नहीं रहता है, राइट। तो उसके लिए रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट और आरडीटी बोल के टेस्ट आता है। तो आरडीटी टेस्ट क्या है इसके बारे में देखते हैं। ये एक टेस्ट है जो डिटेक्ट करता है पर्टिकुलर टाइप ऑफ एंटीजन को या फिर एंटीबॉडी को जो malaria पैरासाइट के साथ लिंक्ड होता है। मतलब जब भी malaria पैरासाइट हमारे ब्लड में हो, हम माइक्रोस्कोप से डायरेक्टली पैरासाइट को देख सकते हैं कि malaria पैरासाइट कैसा दिखता है। यहाँ पे आप पिक्चर में देख सकते हो कि कैसा malaria पैरासाइट दिखता है। मैंने क्लियरली आपको दिखा दिया, मेरे माइक्रोस्कोप से ही आपको दिखा दिया यहाँ पे। So that is a video. अगर आपने डिटेल में इस वीडियो को देखना है तो अलग वीडियो है मेरे चैनल पे, आप देख सकते हो malaria पैरासाइट कैसा दिखने में होता है, सारे डिटेल्स। मगर हर वक्त अगर हम malaria पैरासाइट को माइक्रोस्कोप के अंदर नहीं देख सकते तो तब हम क्या डिटेक्ट करते हैं, पैरासाइट का कोई बॉडी पार्ट हो जो एंटीजन के तौर पे मौजूद हो, या फिर वो एंटीजन ब्लड में जब रहेगा तो ऑटोमेटिकली हमारे प्रतिरक्षा सिस्टम जो इम्यून सिस्टम है उसके खिलाफ एंटीबॉडी तैयार करेगा, उस एंटीबॉडी हमें मिल जाएगा। तो वो एंटीबॉडी या फिर एंटीजन का मौजूदगी ब्लड में खून में, ये पता करता है कि उसमें malaria इन्फेक्शन चल रहा है, राइट। अब बात करें why it is it perform, क्यों ये परफॉर्म किया जाता है? To diagnose malaria infection in areas where microscopic examination may not be viable. मतलब जहाँ पे microscopic examination कर नहीं सकते हम, वहाँ पे हम रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट का इस्तेमाल करते हैं। मगर ऑब्वियसली माइक्रोस्कोप का जो टेस्ट है सबसे बढ़िया टेस्ट होता है, इसका नॉर्मल रेंज नेगेटिव आना चाहिए, और अगर ये एंटीजन या फिर एंटीबॉडी का प्रेजेंस में पॉजिटिव आए, इसका मतलब है कि malaria की पैरासाइट है। अब हो सकता है कि malaria पैरासाइट मर चुका है, मगर फिर भी उसका जो बॉडी कंपोनेंट है जो कि एंटीजन के तौर पे रह जाएगा वो रह जाता है। तो रैपिड डायग्नोस्टिक डायग्नोस्टिक टेस्ट जो है, आरडीटी जो है यहाँ पर, वो रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट में कभी ऐसा भी हो सकता है कि जब टेस्ट में पॉजिटिव आए, इसका मतलब नहीं है कि अभी के अभी इन्फेक्शन चल रहा है, हो सकता है कि इन्फेक्शन हो चुका है पहले, अभी उसका कॉम्पोनेंट्स है, प्रोटीन जो पार्ट्स है बॉडी की वो रह गया एज ए एंटीजन, या फिर एंटीबॉडी जो शरीर ने प्रोड्यूस किया even after the infection, infection के बाद उसको भी डिटेक्ट कर सकता है, right. So that is not an exact indicator, microscopic examination exact indicator होता है। उसके बाद आता है complete blood count, CBC test. CBC panel अपने आप ही बहुत ही बढ़िया एक टेस्ट है जहां पे बहुत सारे ब्लड पैरामीटर्स को एक साथ टेस्ट किया जाता है, और यहाँ पे बहुत सारे पैरामीटर्स को एक साथ टेस्ट किया जाता है। तो एक वीडियो में मैंने डिटेल में सीबीसी टेस्ट के बारे में बात करें, आपने उस वीडियो को देखना है, आप देख लो उस वीडियो को, आपको आइडिया क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक ही बात बताएंगे, ब्लड के अलग अलग पैरामीटर्स जैसे कि रेड ब्लड सेल कितना है, RBC, white blood cell, WBC कितना है, प्लेटलेट काउंट कितना है ब्लड में, उसके साथ साथ ब्लड में जो आरबीसी टोटल हीमोग्लोबिन कितना है, ये सारे अलग अलग पैरामीटर्स को चेक किया जाता है और उसके बाद ही हम रिपोर्ट गेट हमें रिपोर्ट मिलता है। बेसिकली ये रिपोर्ट इंपॉर्टेंट इसलिए है कि malaria इन्फेक्शन अगर होता है तो ब्लड सेल का जो काउंट है वो कम हो जाता है, ठीक है, और वो काउंट के साथ साथ पोटेंशियल कॉम्प्लिकेशन आता है जैसे कि एनीमिया वगैरह होता है, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया भी होता है, राइट। तो ये सारे अलग अलग जो कंडीशंस होते हैं वो हमें डिटेक्ट करके मिल मिल सकता है from CBC complete blood count, जिस, जिसको हम हीमोग्राम भी बोलते हैं, उसके ज़रिए हमें मिल सकता है। तो ये चीज़ एक सेकेंडरी टेस्ट है, प्राइमरली हम microscopic examination करेंगे, उसके साथ साथ ये टेस्ट से हमें पता चलता है। नॉर्मल रेंज जो है वैरी करता है अलग अलग चीज़ों का अलग अलग नॉर्मल रेंज, मगर एबनॉर्मल वैल्यू में भी अलग अलग <clears throat> वैल्यू है, डिपेंड करता है कि कौन कौन सी चीज़ें हैं। मगर एनीमिया आपको मिल सकता है कि ब्लड रेड ब्लड सेल जितना होना चाहिए ब्लड में उतना नहीं होगा, उससे कम होगा, तो वो एनीमिया का एक सिम्टम होता है। उसके साथ साथ हीमोग्लोबिन भी ब्लड में कम मिल सकता है। और अगर microscopic examination करें ब्लड की तो आप देखोगे कि रेड ब्लड सेल का जो शेप होना चाहिए, स्ट्रक्चर होना चाहिए, उसमें भी कुछ ना कुछ बदलाव आ सकता है। और ब्लड में प्लेटलेट का जो काउंट है वो कम हो सकता है। प्लेटलेट एक ऐसा कंपोनेंट है ब्लड का, सेलुलर कंपोनेंट, जो कि ब्लड क्लॉट में मदद करता है हमारा। और जब भी प्लेटलेट काउंट गिर जाता है उसको हम थ्रोम्बोसाइटोपेनिया बोलते हैं। थ्रोम्बोसाइटोपेनिया, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया कैरेक्टरिस्टिक ट्रेडमार्क है डेंगू वायरस की इन्फेक्शन में, ये बहुत कम होता है प्लेटलेट काउंट, और malaria में भी ये प्लेटलेट काउंट कम होता है।
अपार्ट फ्रॉम दैट हमें ल्यूकोपेनिया या फिर ल्यूकोसाइटोसिस होता है, जो कि इंक्रीज्ड और डिक्रीज्ड वाइट ब्लड सेल, ठीक है। तो ल्यूकोसाइटोसिस हो सकता है या फिर ल्यूकोपेनिया हो सकता है, दोनों में ही अलग अलग सिचुएशन है। एक तो है वाइट ब्लड सेल, जो हमारे प्रतिरक्षा के मूल सेल्स होते हैं ब्लड की, खून की, वो सारे सेल्स की मात्रा जो है ब्लड में बढ़ जाएगा या फिर वो घट जाएगा, तो वो भी हमें एक इंडिकेटर के तौर पे यहाँ पे मिल सकता है कि malaria चल रहा है। उसके बाद हम टेस्ट करते हैं लीवर एंजाइम्स को, क्योंकि लीवर बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन है बॉडी की। लीवर बहुत सारे फंक्शंस एक साथ कंटिन्यू करता है बॉडी में, तो लीवर में इंपैक्ट आता ही है, चाहे वो डेंगू हो चाहे वो malaria हो। इसीलिए लीवर एंजाइम्स जैसे कि S G P T, S G O T, जैसे कि इसको A L T, A S T भी बोलते हैं, उसके साथ साथ ए एल पी बोल के अल्कलाइन फॉस्फेटेज आते हैं, जी जी टी बोल के एंजाइम आता है। जी जी टी नहीं चाहिए मगर A L T, A S T and A L P, ये तीन अलग अलग एंजाइम को हमें टेस्ट करना चाहिए। जो लीवर एंजाइम्स हैं वो नॉर्मली लीवर प्रोड्यूस करता है, मगर लीवर में ही वो प्रोड्यूस होना है। ब्लड में ऐसे प्रकार के एंजाइम्स अगर ज़्यादा हो जाए तो इसका इंडिकेशन है कि लीवर ठीक से काम नहीं कर रहा है। लीवर फंक्शन को ठीक ठाक एसेस करने के लिए या मतलब malaria के कारण लीवर डैमेज हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसको एसेस करने के लिए हमें लीवर फंक्शन टेस्ट करना चाहिए, जिसको एल एफ टी बोलते हैं। अगर आप एल एफ टी के बारे में डिटेल्स जानकारी लेना चाहते हो तो इस चैनल पे सिमिलर एक वीडियो है एल एफ टी के बारे में, डिटेल पैरामीटर के बारे में, वो वीडियो आप ज़रूर देखना। इसके बाद बात करें नॉर्मल रेंज के बारे में, तो देखो यहाँ पे अलग अलग नॉर्मल रेंज है, जैसे कि एल टी का अलग रेंज है, ए एस टी का अलग रेंज है, एल पी की अलग रेंज है, तो वो वीडियो में आपको क्लियर हो जाएगा। और एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेटर की बात करें तो ए एल टी और ए एस टी जो है इसका वैल्यू जब बढ़ जाता है तो ये इंडिकेट करता है लीवर इन्वॉल्वमेंट और लीवर डैमेज, मतलब malaria में लीवर इन्वॉल्वमेंट है या नहीं। मोस्ट ऑफ द केसेस, बहुत सारे केसेस में ये देखा जाता है कि malaria में लीवर का कुछ ना कुछ इन्वॉल्वमेंट होता ही है, लीवर का कुछ ना कुछ इंपैक्ट होता ही है। तो वहाँ पे छोटे मोटे इंपैक्ट हो लीवर में या फिर बड़ा इंपैक्ट हो, वो सारी चीज़ पता चल जाएगा। ए एल टी और ए एस टी पर्टिकुलरली इस दो एंजाइम्स जो S G O T, S G P T के नाम से जानते हैं हम, उस एंजाइम्स टेस्ट करने से हमें मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं और एक पैरामीटर जो है किडनी फंक्शन टेस्ट। Malaria में किडनी भी खराब हो सकता है, किडनी भी इंपैक्ट हो सकता है, ऐसा नहीं कंप्लीट किडनी खराब हो जाए, मगर किडनी इंपैक्टेड हो सकता है, राइट। तो किडनी फंक्शन टेस्ट में क्या होता है, कुछ कुछ पैरामीटर्स को हम चेक करते हैं ब्लड की। Blood test, simple blood test है, ब्लड टेस्ट करके हमें देखना होता है कि किडनी ठीक ठाक फंक्शन कर रहा है नहीं। जैसे कि क्रिएटिनिन, सेरम में कितना क्रिएटिनिन है वो, और blood urea nitrogen B U N one, creatinine और ब्लड यूरिया नाइट्रोजन, ये दो कंपोनेंट को पर्टिकुलरली हमें चेक करना चाहिए, जिससे कि हमें पता चल जाएगा कि किडनी का जो रोल है, मतलब किडनी का रोल है ब्लड से क्रिएटिनिन को लेकर यूरिन के यूज़ करके वो निकाल देना, वो वो ठीक से कर पा रहे हैं या नहीं, मतलब क्रिएटिनिन क्लियरेंस ठीक से हो पा रहे हैं या नहीं। अगर क्रिएटिनिन क्लियरेंस ठीक ठाक हो रहा है मतलब किडनी जो है ठीक ठाक काम कर रहा है। अगर क्रिएटिनिन क्लियरेंस ठीक से नहीं हो रहा है मतलब किडनी ठीक से काम नहीं कर रहा है, राइट। तो यहाँ पे ये भी हमें चेक करना चाहिए। क्यों परफॉर्म किया जाता है, वही बात है, किडनी ठीक ठाक फंक्शन कर रहा है या नहीं ये जानने के लिए। और किडनी में भी इंफेक्शन हो सकता है, किडनी डैमेज हो सकता है, किडनी का फंक्शन जो है वो इंपैक्टेड हो सकते हैं, इस चीज़ को जानने के लिए हमें ये किडनी की ये टेस्ट परफॉर्म करते हैं। नॉर्मल रेंज की बात करें तो वैरी करेगा, मतलब क्रिएटिनिन के एक नॉर्मल वैल्यू चार्ट है, वैसे ही हमारे पास ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट का अलग कैलकुलेशन आता है। तो अगर आपको जानना है कि किडनी फंक्शन टेस्ट में कौन-कौन से पैरामीटर्स आते हैं, उसका क्या रोल है, आ, कौन से नॉर्मल वैल्यू है, उससे ज़्यादा है कम है तो क्या पता चलेगा, सारे के सारे चीज़ अगर जानना है तो किडनी फंक्शन टेस्ट के बारे में वीडियो है इस चैनल पे, वो वीडियो को ज़रूर देखना। इसके बाद बात करते हैं abnormal value indicator in kidney function test. तो creatinine and blood urea nitrogen बन दोनों की लेवल को अगर इंक्रीज लेवल मिलता है, बढ़ा हुआ लेवल मिलता है, उसका मात्रा अगर ज़्यादा होता है तो हमें ये इंडिकेशन मिलेगा कि हाँ किडनी में कुछ ना कुछ गड़बड़ चल रहा है, किडनी को भी इम्पैक्ट किया है इस malaria ने, राइट। तो ये चीज़ देख लें। उसके बाद आता है ब्लड ग्लूकोज। ये चीज़ आपको देखना पड़ता है कि ब्लड में कितना ग्लूकोज अवेलेबल है, मतलब आप डायबिटिक हो या नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ब्लड में कितना ग्लूकोज है, शरीर कितना ग्लूकोज इस्तेमाल कर रहा है, कितना ग्लूकोज ब्लड में ही रख रहा है, ये सारी चीज़ हमें जानकारी लेना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ड्यूरिंग malaria. इनफैक्ट किसी भी तरीके का वायरल इन्फेक्शन में या फिर या फिर कोई भी तरीके का पैरासाइट इन्फेक्शन में ही इंपॉर्टेंट होता है। हम ब्लड ग्लूकोज लेवल को एसेस कर सकते हैं, सिंपली ब्लड टेस्ट के जरिए चेक करेंगे कितना ग्लूकोज है, क्योंकि आ, malaria के कारण हाइपोग्लाइसेमिया और हाइपरग्लाइसेमिया दोनों ही सिचुएशन हो सकता है। हाइपो मतलब कम, हाइपर मतलब ज़्यादा। तो हाइपोग्लाइसेमिया मतलब जब ब्लड शुगर लेवल कम हो जाए और हाइपरग्लाइसेमिया मतलब ब्लड शुगर लेवल ज़रूरत से ज़्यादा हो जाए। दोनों केसेस ही हम स्टडी करते हैं। नॉर्मल रेंज की बात करें तो शुगर की जो नॉर्मल रेंज होना चाहिए वो 70 से निन्यानवे, 99 मिलीग्राम पर डेसीलीटर, ये फास्टिंग स्टेज की बात कर रहे हैं, राइट, पीपी नहीं, पोस्ट प्रैंडियल नहीं, फास्टिंग स्टेज। और इवन एवरेज शुगर की भी बात करें तो 100 तक, 100 मिलीग्राम पर डेसीलीटर तक होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा होता है तो हाइपरग्लाइसेमिक, कम होता है तो हाइपोग्लाइसेमिक। एबनॉर्मल वैल्यू क्या इंडिकेट करता है? हाइपोग्लाइसेमिया मतलब नॉर्मल जितना ब्लड ग्लूकोज होना चाहिए उससे कम ब्लड ग्लूकोज। इससे क्या होगा, चक्कर आने लगेंगे और आप जो है सेंसलेस हो सकते हो। और हाइपरग्लाइसेमिया जहाँ पे ब्लड ग्लूकोज लेवल बहुत ज़्यादा है, इसके कारण बहुत सारी चीज़ें जैसे कि किडनी इंपैक्ट हो सकता है, हार्ट इंपैक्ट हो सकता है, आंख इंपैक्ट हो सकता है, अलग अलग ऑर्गन्स जो इंपैक्ट एंड डैमेज हो सकता है। इसके बाद देखते हैं फाइनल आखिरी indicator coagulation profile, blood clotting profile, particularly coagulation profile, right. तो कोआगुलेशन, ये टर्म में कोआगुलेशन चेक किया जाता है किस चीज़ की, इवेल्युएट करते हैं blood ability to clot, blood कितना अच्छे तरीके से क्लॉट होगा इस चीज़ को हम इवेल्युएट करते हैं। इसको इवेल्युएट करने के लिए हमें क्या चीज़ टेस्ट करना चाहिए, हमें प्लेटलेट काउंट टेस्ट करना चाहिए। ब्लड टेस्ट में एक ब्लड टेस्ट होगा, उससे हमें प्लेटलेट चेक करना चाहिए, राइट। तो एक्सेस द कोआगुलेशन पैरामीटर्स, अगर प्लेटलेट्स ब्लड में ठीक ठाक अमाउंट में है तो ऑटोमेटिकली जो है ब्लड कोआगुलेशन जो होगा, ब्लड क्लॉट फॉर्मेशन जो होना चाहिए वो ठीक ठाक ही होता है। अगर प्लेटलेट के अमाउंट गिर जाता है, जिसको हम थ्रोम्बोसाइटोपेनिया बोलते हैं, जो malaria के कारण होता है, उससे ब्लड क्लॉटिंग का जो प्रोबेबिलिटी है वो डिक्रीज हो जाता है, कम हो जाता है, ठीक है। और एक्चुअली पैरासाइट करवाता है क्योंकि ब्लड क्लॉट कम हो तो उसका स्प्रेड करना बहुत ईजी हो जाता है।
नॉर्मल रेंज की बात करें तो वेरीज अपॉन कंपोनेंट, कौन कौन सी कंपोनेंट हम चेक करेंगे। पीटी चेक करते हैं, प्रोथ्रोम्बिन टाइम, उसके साथ साथ हम चेक करते हैं प्लेटलेट काउंट भी चेक करते हैं, प्लेटलेट काउंट और प्रोथ्रोम्बिन टाइम फॉर एग्जांपल हम चेक करेंगे। एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेटर में हमें क्या मिलता है, प्रोलॉन्ग्ड पीटी, मतलब प्रोथ्रोम्बिन टाइम जो है वो नॉर्मल जितना टाइम में वो ब्लड क्लॉट होना चाहिए, मतलब 11, 12, 13 सेकंड के बीच में होना चाहिए, उससे ज़्यादा टाइम अगर लगता है ब्लड क्लॉट होने में तो इंडिकेट करता है कि एबनॉर्मल कोआगुलेशन फंक्शन है, ब्लड ठीक से कोआगुलेट नहीं कर रहा है, ब्लड ठीक से क्लॉट फॉर्म नहीं कर सकता। और थ्रोम्बोसाइटोपेनिया, जहाँ पे प्लेटलेट काउंट कम होता है, प्लेटलेट काउंट ज़रूरत से कम होने का ये सिग्निफिकेशन है कि बेसिकली प्लेटलेट काउंट इतना कम है तो उसके कारण क्या होगा, ऑटोमेटिकली ब्लड क्लॉटिंग कम होने लगेगा, राइट। तो ये दो चीज़ देख लेते हैं हम। तो ये सारे के सारे प्रोफाइल रहे आपके malaria test के बारे में, starting with malaria parasite smear, जिससे कि 100% कंफर्मेशन मिल जाता है क्या एक्टिव इन्फेक्शन है या नहीं। रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट तभी हम यूज़ करते हैं जब एक्टिव पैरासाइट हमको देखने को नहीं मिलता, माइक्रोस्कोप की एक्सेस नहीं है। फिर complete blood count, liver enzymes, kidney function test, blood glucose level, coagulation profile, सारे के सारे ये पांचों टेस्ट ही ब्लड टेस्ट है। एक ही बार ब्लड लिया जाएगा दो तीन हिस्से में, और वो ब्लड को अलग अलग तरीके से चेक करके हमें पता चल जाएगा ब्लड एंजाइम क्या क्या है, liver enzyme, kidney and as well as glucose and coagulation profile के बारे में। आशा करते हैं ये सारे टेस्ट करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि शरीर में ना तो सिर्फ malaria है या नहीं, उसके साथ साथ malaria के कारण कौन कौन सी ऑर्गन इंपैक्टेड है, उसके हिसाब से ट्रीटमेंट आपको दिया जाएगा। So that's all about it. अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.